नमस्कार साथियों, अब खबर आ रही है टोक्यो ओलंपिक से, जो कि जापान के अंदर 2021 में चल रहा है। टोक्यो ओलंपिक में बात करें तो भारत की पीवी सिंधु ने शानदार आगाज किया है, महज आधे घंटे के अंदर जीता पहला मैच। भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में शानदार आगाज किया। उन्होंने अपने पहले मैच में इजराइल की केंसिया पोलिकारोपोवा को आसानी से हरा दिया। इस जीत के साथ सिंधु अगले दौर में पहुंच गईं। भारत की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक में जीत के साथ आगाज किया। उन्होंने महिला सिंगल्स के पहले मुकाबले में इजराइल की केंसिया पोलिकारोपोवा को आसानी से हरा दिया। अपनी प्रतिद्वंदी के खिलाफ सिंधु ने यह मुकाबला 29 मिनट में 21-7 और 21-10 से जीत लिया। इस जीत के साथ सिंधु दूसरे दौर में पहुंच गई हैं। पीवी सिंधु दूसरे दौर में हांगकांग की चुंग एनगान से खेलेंगी। दोनों खिलाड़ियों के बीच यह मुकाबला 27 जुलाई को होगा। पहले गेम में पीवी सिंधु ने दम दिखाते हुए इजराइल के प्रतिद्वंदी पर हावी रहीं और तेरह अंक हासिल किए। इस दौरान जब गेम अंतराल हुआ तो समय पीवी सिंधु ग्यारह पाँच से आगे थीं। इसके बाद उन्होंने यह बढ़ते बरकरार रखी, बढ़त बरकरार रखी और पहले गेम में शानदार प्रदर्शन करते हुए उन्होंने तेरह मिनट में इक्कीस सात से अपने नाम कर लिया। दूसरे गेम में भी सिंधु का शानदार प्रदर्शन जारी रहा। इस दौरान उन्होंने गेम अंतराल तक ग्यारह चार की बढ़त बना ली। इस दौरान इजरायली खिलाड़ी ने कई बार वापसी करने की कोशिश की, लेकिन सिंधु के शानदार शॉट्स और सूझबूझ के आगे उनकी एक न चली, जिसके चलते भारतीय शटलर ने दूसरा में 16 मिनट में 21-10 से जीत लिया। इस जीत के साथ दुनिया की सातवें नंबर की खिलाड़ी पीवी सिंधु ने पहली महिला सिंगल्स की स्पर्धा में दूसरे दौर में प्रवेश कर लिया। सिंधु का यह दूसरा ओलंपिक है और उन्होंने महिला एकल में छठी वरीयता दी गई है। दूसरे दौर में सिंधु का मुकाबला हांगकांग की चिंग एनगान से होगा। आप सभी को बता दें, पीवी सिंधु अब क्वार्टर फाइनल में जा चुकी हैं। अब वो इसके बाद सेमीफाइनल, फिर इसके बाद होगा फाइनल। तो पीवी सिंधु को कोई ना कोई मेडल तो मिलना तय है, यानी कि कोई ना कोई मेडल उनके खाते में जा सकता है।